ता टी ट ता ता टी ट ता ता टी ट ता ता।
दोबारा धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता।
जोर से मत बजाओ, फट जाएगी ढोलक।
ढोलक हमेशा फटे फटे पड़ती है, पड़े पड़े फटती है हमेशा। तो आज की इस वीडियो में मैं अपने वाइफ को ढोलक सिखाने वाला हूँ।
हाय।
मुझे इनका हाई बहुत फनी लगता है, मतलब जो लोग व्लॉग्स देखते हैं हमारे रेगुलरली Anuj Lodhi VLOGS पे, आप लोगों ने पहचान लिया होगा इनका हाई <laughs> ठीक है, इनका ट्रेडमार्क ही बन जाएगा। तो आज से पहले इनने इन्होंने कभी ढोलक नहीं बजाई, बट इनको इंटरेस्ट है। हाँ बजाइए आज आज से पहले आपने कभी टच तक नहीं की, बट इनको इंटरेस्ट है और शायद मुझसे शादी भी इन्होंने इसी वजह से की कि मैं बजाता हूँ और सिखाता हूँ।
हम्म, पहले कभी नहीं बजाई। एग्जैक्टली।
हाँ तो आज इनको फर्स्ट टाइम आप लोगों के सामने इस वीडियो में सिखाऊंगा। लेसन वन है ये, आप सबके काम आने वाला है। जो गलतियां ये करेंगे, जो प्रॉब्लम्स इनको फेस होंगी वही आप सबको फेस होती हैं। लाइव आपके सामने ये आ, सीखेंगे, राइट। ध्यान से पूरी वीडियो देखते रहिए और बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है वीडियो। आगे बढ़ने से पहले गाइज एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, मैं अपना एक नया चैनल स्टार्ट कर रहा हूं Anuj Lodhi SHORTS के नाम से, जिसमें मैं शॉर्ट वीडियोस डाला करूंगा ढोलक तबला गानों के साथ प्ले करके। आप लोग बड़े टाइम से बोलते थे ना कि वीडियो में गाना यूज़ कीजिए, तो ये मेन चैनल पे कॉपीराइट का कोई भी रिस्क नहीं ले सकता, इसके लिए सेपरेट चैनल बना रहा हूँ। शॉर्ट वीडियोज़ आएंगी उसमें, बहुत इंटरेस्टिंग होगा। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, यहाँ आई बटन में भी दे दूंगा, जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए Anuj Lodhi SHORTS को। और हमारा जो व्लॉग चैनल है Anuj Lodhi VLOGS, हम दोनों वहाँ पे अब व्लॉग्स बनाते हैं और अब रेगुलरली बनाया करेंगे, तो Anuj Lodhi VLOGS को सब्सक्राइब कर लीजिए। बट सिर्फ सब्सक्राइब करने से काम नहीं होता, हर एक व्लॉग देखना है और पूरा व्लॉग देखना है, राइट। इसके अलावा आप ये पूरा सेशन देखिए, अच्छा लगे तो पर्सनल क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें मैं प्रॉपर ट्रेनिंग देता हूँ। और ढोलक तबला कोई भी रिदम इंस्ट्रूमेंट चाहिए आपको बढ़िया क्वालिटी का, प्रोफेशनल क्वालिटी का, तो उसके लिए भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले देखो, बस मैंने इन, इनको इतना ही बताया अभी वीडियो शूट करने से स्टार्ट करने से पहले कि ढोलक पकड़नी कैसी है। तो ये राइट ही है तो राइट हैंड से ये छोटी वाली साइड बजाएंगे और लेफ्ट हैंड से वो दूसरी बेस साइड बजाएंगे। तो सबसे पहले आपको हाथ कुछ इस तरीके से रखना है, ठीक है, जिससे कि देखो ढोलक में कुछ अंदर बोल बजाए जाते हैं और कुछ बाहर। हाँ, तो ऐसी हैंड पोजीशनिंग रखनी है हमने जिससे कि अंदर वाले बोल भी और बाहर वाले एक ही जगह से बज जाएं। ऐसे नहीं कि अंदर बजाने के लिए हम अंदर जा रहे हैं फिर बाहर बजाने के लिए बाहर आ रहे हैं। तो आपका हाथ है ये, ये एक तो थोड़ी डायरेक्शन हल्की सी ऊपर को हो, और ये अब ये पहली उंगली देखो बिल्कुल किनारे पे आपकी, और ये जहाँ पे ये फिंगर्स है यहीं पे आप अंदर वाले बोल बजाओगे और इससे बाहर वाले बोल बजाओगे। आपको ऊपर नीचे आगे पीछे कहीं पे भी मूव करने की ज़रूरत नहीं। तो गाइस हैंड पोजिशनिंग आपकी बहुत बढ़िया होनी चाहिए। हैंड पोजिशनिंग कल को आप डिसाइड करेगी कि आप कैसा प्ले करेंगे, ठीक है।
ये हमेशा हाथ ढीला हो, यहाँ जो कलाई है इससे आगे बिल्कुल ढीला होना चाहिए, कलाई का यूज करना है इवन हमने, ठीक है। और हमेशा जब भी बजाना है तो ये टिप्स, ये टिप्स यूज करनी है, तो आपने ये वाला बिल्कुल सही, तो आप बिल्कुल एज पे बजाओ, बढ़िया। ना ता, इसका नाम है ना और ता, कलाई यूज बिल्कुल ढीले हाथ से, लचक से, ठीक है। बट अब स्टूडेंट्स ज़्यादातर यही गलती करते हैं, बहुत तेज ना ता ना ता। हमें बिल्कुल स्लो बजाना है, समझना है कि हम क्या बजा रहे हैं, कैसे बजा रहे हैं और आवाज़ कैसी आ रही है। ना ता,
ना ता, ना ता।
बहुत बढ़िया। पर अभी ये देखो, एक तो बहुत अच्छी चीज़ साथ बोलना है जैसे ये बोल रहे हैं, और स्लो करने के लिए हर बोल के बीच गैप दे दो, स्लो हो जाएगा। अभी मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि जब ये बजा रहे हैं तो इनकी ये, ये देखो ये वाली चीज़ हिट हो रही है ना एज पे, यहाँ पे ये चीज़, ये आप सब ये चीज़ करते हैं, आपको हाँ बिल्कुल ये चीज़ हिट होनी चाहिए, टिप होनी चाहिए क्लैरिटी के लिए।
हम्म हम्म। ये टिप बजाना
चलो जी,
ना ता,
बहुत बढ़िया, आवाज़ की नहीं कोई दिक्कत, बजाओ,
ना ता, ना ता, ना ता, ना ता।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और दूसरी चीज़, ये जो बाकी उंगलियां हैं ये सरफेस पे ऐसे ना आए, तो आप अच्छा कर रहे हो, आगे से हल्का सा उठा कर रखना है, है ना।
ठीक है,
चलो जी, हम्म, ना ता ना, यहीं पे आप बजाएंगे तीन, और इसकी आवाज़ बहुत कम चाहिए, ये बजाना नहीं, सिर्फ टच करना है, हाँ सिर्फ टच, ठीक है, तीन।
ऐसे ना ता ना तीन, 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 तीन। ये भी इधर से बजाना है ना।
अब प्रैक्टिस करेंगे, हाँ ये भी इधर से बजाना, पर इसकी आवाज़ बिल्कुल कम चाहिए, तो इसकी प्रैक्टिस करेंगे तिन ता तिन ता तिन ता।
तीन।
अब ता देखो आपका कितनी अंदर आया है, हाँ ये आना चाहिए यहाँ पे बिल्कुल।
अच्छा, ये यहाँ आया। हम्म।
चलो जी,
तीन ता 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 तीन ता
तिन ता, तिन के लिए नीचे जा रहे हो, एक ही जगह रखना है, हाँ चलो,
तीन ता तीन ता तीन ता तीन।
तिन ता तिन ता तिन। एक और बोल कर लेते हैं तिट। अब ये तीन अकेला बोल था, ये ना ता दो अलग अलग बोल हैं बट सेम जगह पे बजते हैं। तिट दो बोलों से मिलकर बनता है, ती और ट। इसको हम यही हाथ की पोजीशन, ती पहले अंदर और सेम पॉइंट पे ट, और ये अंदर का बोल है, इसका मतलब सॉफ्ट, ती ट।
टी ट टी ट टी ट
अच्छा है, थोड़ा हाँ ये ता था ना, तो यहाँ पे जो फिंगर्स है इसकी जगह ती और ट, नीचे जाने की जरूरत नहीं, ती ट, बहुत बढ़िया।
टी ट टी ट
अब ये भी अंदर का बोल है, ये चाहिए सॉफ्ट, ये भी बिल्कुल प्यार से दबाओ,
टी ट
हाँ हाँ हाँ, पहले ऊपर वाली उंगली, बढ़िया, ती ट,
टी ट टी ट टी ती ट, मतलब जितने भी बोल हैं वो सारे टिप्स से बजाने हैं।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल क्लियर सुनेगा बिल्कुल फिर।
ती ट।
हाँ ऊपर से स्टार्ट।
ती ती ट ती ट।
अब देखो यहाँ टीचर ज़रूरी है, मतलब आप अगर सिर्फ यूट्यूब की वीडियो देखकर सोचें कि आप ढोलक पूरी बजाना सीख जाएंगे तो बड़ा मुश्किल है जी। क्यों? अभी इन्हें मैंने अभी बताया दो बार, फिर भी गलत उंगली, ये ऑटोमेटिकली होता है जी। हम सब स्टूडेंट्स ये चीज़ करते हैं, तो टीचर होना चाहिए कोई टोकने के लिए, सही करवाना। अब प्रैक्टिस करो, ता ता ती ट, ता ता ती ट। हम्म हम्म, अच्छा है।
फिर से बताओ।
ता ता, दो बार ताता बजाया, फिर ती ट।
ता ता।
हम्म, अच्छा अच्छा अच्छा। ता ता ती ट।
ता ता उसी पॉइंट पे, ठीक है।
हाँ उसी पॉइंट पे।
ता ता ती ट ता ता ती ट ता ता ती ट ता ता ती ट ता ता ती ट। गलत।
बहुत नहीं नहीं अच्छा है, फिर भी अच्छा है, फिर भी अच्छा, बहुत बढ़िया। तो इसके बाद आएंगे हम बेस की तरफ। अब देखो आप बेस में लेडीज ऐसे बजाती हैं, है ना, हम ऐसे क्यों नहीं बजाते?
हम्म हम्म।
ऐसे बजाने पे हम अलग-अलग तरह की साउंड्स निकाल पाएंगे,
ठीक है।
इसलिए हम ऐसे बजाते हैं। और ये थोड़ा डिफिकल्ट है, इसके लिए जब भी अगर ढोलक बजानी है लेडीज खासकर नेल्स अपने छोटे रखें, ठीक है। तो हाथ थोड़ा इतना अंदर रिस्ट प्लेस करते हैं ऐसे, ठीक है। आप भी थोड़ा ऐसे मूव कर जाओ जिससे कि दिख पाए अच्छे से। हाँ बहुत बढ़िया। तो ऐसे
ये चूड़ियाँ फंस रही हैं। <laughs>
चलो खोल दो इनको आप पहले। तो चलो अब देखते हैं ये कुछ इस तरीके से।
ठीक है।
हम्म, हमेशा ये नाखून के नीचे वाला पोर्शन, ये टिप हम यहाँ पे लगाते हैं और ये हिट करने के बाद ये अंदर उठ के आ जाती है। ये ड्रैग ना हो, ऐसे घिसे ना, उठकर अंदर। मैं देख नहीं पा रहा हूँ हाथ, बहुत बढ़िया। हाँ हाँ, ड्रैग ना हो, बहुत सिंपल है। थोड़ा हाथ अंदर रखो, अब ये उंगली बजेगी यहाँ पे और उठ के अंदर आ जाएगी।
ऐसे
बढ़िया। इसको हम गा बोलते हैं,
गा।
गा। अगला वाला थोड़ा मुश्किल है, इसमें घे, घे में हम यहाँ से स्लाइड भी देते हैं।
कैसे?
ये देखो, ये जब उंगली नीचे आनी स्टार्ट हुई, हमने यहाँ से स्लाइड भी दबा कर देना स्टार्ट कर दी, तो दोनों की टाइमिंग बिठानी है।
हम्म। <laughs>
हाँ कोई नहीं, हाथ उठेगा नहीं, हाथ नीचे और
फिर से करो।
नहीं।
नॉट बैड, काफ़ी हद तक क्लोज था, ठीक है।
नहीं।
दोनों की टाइमिंग साथ में, जब उंगलियां नीचे आनी स्टार्ट, यहाँ से स्लाइड भी स्टार्ट।
अच्छा।
एक तो उठेगा नहीं है, नीचे रहेगा और नीचे से ही आगे जाएगा। नहीं, सेम टाइम पे, सेम टाइम पे, हाँ आ गया।
नहीं, अब आया। नहीं।
अंगूठा, ये अपना नाखून ना तोड़ लेना, इन्होंने फिर थोड़े बड़े रखे। इसको प्यार से, इसको जोर से नहीं मारेंगे, प्यार से टच करना है और उठा लेना है।
भूल गई फिर से। <laughs>
ये बढ़िया, इसको घे तो यहाँ पे ना और यहाँ पे घा, दोनों जब सेम टाइम पे धा, हाँ एज पे, एज पे आए बिल्कुल। चलो फिर यहाँ पे हमने तिन किया था जिसकी आवाज़ कम चाहिए थी, और यहाँ घे किया स्लाइड वाला, दोनों जब साथ में बजते हैं तो बनता है धिन। कोशिश करो, कोई नहीं,
ये और वो स्लाइड वाला
हाँ
ऐसे थी।
ठीक है। यहाँ इसकी आवाज़ कम लाने की कोशिश करनी है,
ये वाला आ गया मुझे।
हाँ हाँ बहुत बढ़िया। अब एक पैटर्न है धिनता तिनता तिनता धिनता, अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स को करवाता हूं मैं। अब ये फर्स्ट टाइम है इनका, इनको वही पैटर्न करवाया जाएगा। बोल है धिन ता तिन ता तिन ता और धिन ता, आठ बोल हैं टोटल। दोबारा से, पहले धिन, फिर ता, फिर तिन ता, फिर एक बार और तिन ता और आखिरी में धिन। तो अभी बिल्कुल स्लो स्पीड में आपको धिन ऑलरेडी आता है, दोनों हाथ धिन
तीन
ता तिन ता तिन ता और धिन, दोनों हाथ, हाँ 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 धिन और आखिरी में ता।
ता तीन ता तीन ता, वो स्लाइड वाला ता।
बढ़िया। अब अभी बजाएंगे हम इसको प्रॉपरली। <clears throat> पहले दिन में आगे नहीं जाना, बेस में पहला दिन नॉर्मल बजाना है, ठीक है, और आखिरी दिन में आगे जाना है, ठीक है। आओ धिन ता तिन ता ऊपर, कोई दिक्कत नहीं।
नहीं हो नहीं रहा।
और अच्छा अब नहीं हो रहा, इस स्पीड पे नहीं हो रहा तो हम और स्लो कर देते हैं। स्टूडेंट्स क्या है, उसी स्पीड पे कोशिश करते हैं, नहीं हो रहा और स्लो कर दिए। अब अब इस बार बजेगा इनसे, बजाओ धिन धिन, फिर ता तिन ता तिन ता और धिन ता। दोबारा धिन ता तिन ता तिन ता धिन ता। अब देखो, हम अगर मान लो कोई तेज कॉम्पोजिशन बजाते हैं।
आप इतनी जोर से मत बजाओ, फट जाएगी ढोलक।
ढोलक हमेशा फटे फटे पड़ती है, पड़े पड़े फटती है हमेशा, या फिर ट्यून करते हुए फटती है, सच्ची। ठीक है, पड़े पड़े फटेगी या ट्यून करते, बजाते हुए कभी नहीं फटती। तो बिल्कुल आराम से बजाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी को नेक्स्ट क्लास में मैं इनसे सुनूंगा, दो तीन दिन इनकी प्रैक्टिस भी करवाऊंगा, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में ये इन-, इनसे सुनेंगे और फिर इसको एक्सपेंड करेंगे, आगे इसकी तीन चार चीज़ें करेंगे। अब ये, इनको सिखाते हुए रेगुलर यहाँ पे लेसन वाइज आप लोगों को भी सिखाया जाएगा, एक से लेकर बीस पच्चीस जितने भी लेसन बनेंगे, और इनकी ट्रेनिंग के साथ आप लोगों की ट्रेनिंग भी होगी।